Hello friends, welcome back to my you tube channel the Vani classes. So guys, हमारा आज का टॉपिक है meaning, concept and scope of art. और जो लर्नर्स न्यू हैं इस चैनल पर, वो चैनल को SCRIBE कर दीजिए और SCRIBE करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक कर दीजिए, ताकि मैं जब भी नेक्स्ट वीडियोस अपलोड करूं तो उनकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। ठीक है, तो आज हम इस टॉपिक के बारे में ब्रीफली डिस्कस करेंगे, तो वीडियो को स्किप मत करना। ये कंटेंट है, हम इंट्रोडक्शन देखेंगे, देन मीनिंग, डेफिनेशंस, फिर कॉन्सेप्ट के बारे में बात करेंगे, देन कुछ आर्ट की कैरेक्टरिस्टिक्स भी देखेंगे, देन एंड में हम बात करेंगे कि what are the scopes of art. So सबसे पहले हमारी इंट्रोडक्शन कि what is art. Art is an expression of thoughts. ये हमारे थॉट्स का एक्सप्रेशन है, जो हम सोचते हैं हम उसको एक्सप्रेस करते हैं कला के माध्यम से। हमारे इमोशंस को हम एक्सप्रेस करते हैं, इंट्यूशंस को, डिज़ायर को एक्सप्रेस किया जाता है आर्ट के माध्यम से। ठीक है, it is the activity और skill of producing things such as paintings, designs, music, dance, photography etcetera. ये एक एक्टिविटी या फिर एक स्किल है। ठीक है, जो आर्ट है वो एक स्किल है कि उससे हम कुछ थिंग्स प्रोड्यूस करें। जैसे जो पेंटिंग्स करते हैं वो भी उनकी एक स्किल होती है आर्ट को प्रोड्यूस करने की। डिज़ाइंस बनाते हैं, इंटीरियर डिज़ाइंस हो गए, ठीक है, आर्किटेक्चर हो गया, म्यूज़िक है वो भी एक कला है, dance is also an art और फोटोग्राफी एक्सेट्रा। सो ये है छोटी सी आर्ट की इंट्रोडक्शन, तो आप इस तरह से इसको लिख सकते हो। सो अब है meaning. What is the meaning of art? So the word art is derived from the Greek word R, A R, which means to create, to make और टू फिट। कि ये जो शब्द है आर्ट, वो एक ग्रीक शब्द आर से लाया गया है, जिसका मतलब होता है कि टू क्रिएट, कुछ क्रिएट करना, कुछ नया बनाना, टू मेक, ठीक है, और to fit. So this is first meaning. Second is, in Sanskrit language art is called as kala. Sanskrit में आर्ट को कला कहा जाता है, जो एक संस्कृत रूट यानी कि एक संस्कृत धातु से आई है, और जो धातु है काल, जिसका मतलब होता है कि टू इंस्पायर और टू गिव प्लेजर, यानी कि जिससे हमें आनंद मिले, उस कला को देखने से हमें आनंद मिले। सो वो हुआ संस्कृत लैंग्वेज में इसका मीनिंग। ठीक है, नेक्स्ट थर्ड मीनिंग है लैटिन लैंग्वेज का। सो लैटिन लैंग्वेज में आर्ट का मीनिंग है स्किल।
ये कोई कौशल है, जो आर्ट है वो एक स्किल है और क्राफ्ट भी आप इसको कहते हो। So these are three meanings of art. Let's talk about the definitions of art. हम टोटल सिक्स डेफिनेशंस के बारे में बात करेंगे, जिसमें से फर्स्ट डेफिनेशन है प्लेटो की। So according to Plato, art is silent language. कि जो आर्ट है वो एक साइलेंट लैंग्वेज है, वो बिना कहे भी वो बयां कर देती है कि वो क्या कहना चाहती है। फॉर एग्जाम्पल, कोई एक पेंटिंग है, वो बोलती नहीं है, बट आप समझ पाते हो कि उसमें क्या कहा गया है, ठीक है। सो इसलिए जो कला है वो एक साइलेंट लैंग्वेज है। नेक्स्ट डेफिनेशन है अरिस्टोटल की। So according to Aristotle, art is imitable. Imitable means कि आर्ट को हम इमिटेट कर सकते हैं, हम उसकी नकल कर सकते हैं, ठीक है। थर्ड डेफिनेशन है according to Rabindranath Tagore, art is expression of human experiences. जो हमारे एक्सपीरियंसेस होते हैं उसको एक्सप्रेस करते हैं हम आर्ट के जरिए, ठीक है। So these are three definitions. Now fourth definition is Leo Tolstoy की। So Leo Tolstoy identified art as a use of indirect means to communicate from one person to another. कि आर्ट का यूज एक इनडायरेक्ट मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन की तरह भी होता है कि हम एक पर्सन से दूसरे पर्सन तक इनडायरेक्टली अपने शब्दों को पहुंचा पाएँ। फॉर एग्जाम्पल, कोई ड्रामा हो रहा है स्टेज पे, कोई परफॉर्मेंस हो रही है, तो ऑडियंस के साथ तो कम्युनिकेशन नहीं हो रही है, बट फिर भी वो समझ रहे हैं कि वहाँ पर क्या हो रहा है स्टेज में। So this is the point. Next is according to Mahatma Gandhi. So Mahatma Gandhi ji ने क्या कहा वो भी देख लेते हैं। Art is the work of spirit. जो कला है वो स्पिरिट का कार्य है। So the outer forms are alive only when inner self is living. कि आउटर फॉर्म जो है हमारी वो तभी अलाइव हो सकती है जब हमारी इनर सेल्फ जो होगी वो लिविंग होगी। अब हम बात करेंगे आर्ट के कॉन्सेप्ट की। Concept of art. So the art is a beautiful way of expressing internal feelings. जो कला है वो एक बहुत ही सुंदर वे है कि जिससे हम अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस कर पाएँ। जो भी हम महसूस करते हैं उसको हम किसी पेपर पे, किसी डांस के माध्यम से, किसी म्यूज़िक के माध्यम से एक्सप्रेस कर पाएँ। Okay, and art is a part of human life by birth. Birth से ही किसी भी बच्चे का आर्ट एक पार्ट होता है। जब भी वो जन्म लेता है उसके इर्द गिर्द अलग-अलग तरह के रंग होते हैं, उसको लोरियां सुनाई जाती हैं, वो भी एक आर्ट है। उसके इर्द गिर्द बहुत अच्छी अच्छी पिक्चर्स होती हैं, सो वो भी एक आर्ट है। तो जो बच्चा है वो अपने जन्म से ही कला से घिरा हुआ होता है, ठीक है। Art is following humans like a shadow.
एक शैडो की तरह, एक परछाई की तरह जो आर्ट है वो ह्यूमंस को फॉलो करती है। Without art humans can not imagine life's origin. Art के बिना हम अपनी लाइफ का ओरिजिन भी इमेजिन नहीं कर सकते हैं। It is from ancient time that the human follow art to express his feelings. कि ये एंशिएंट समय से होता आ रहा है, बहुत पुराने समय से होता आ रहा है कि ह्यूमन बीइंग्स अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने के लिए कला का यूज़ करते हैं। ठीक है, वो डांस के माध्यम से भी हो सकता है, अपनी चित्रकारी के माध्यम से भी हो सकता है। ठीक है, and in Vedic era various utensils, playing stuffs and lot of wooden made articles are still found. जो वैदिक एरा में बनाए गए यूटेंसिल्स थे, कुछ प्लेइंग स्टफ था और बहुत सारे वुडन मेड आर्टिकल्स अभी भी पाए जाते हैं। ठीक है, जैसे आप ये भी देखते हो मंदिरों में जो मूर्तियाँ होती हैं वो भी उसी समय से हैं, बहुत एंशिएंट समय से हैं। सो उसमें भी आर्ट का यूज़ हुआ है, वो भी एक कला है। ठीक है, सो जो आर्ट है वो बहुत एंशिएंट टाइम से हमारे साथ चलती आ रही है और आगे भी चलेगी। And present days women in villages paint their house walls and floor with beautiful natural colours by making birds, animals, flowers and plants. और अभी भी जो गांव की महिलाएं हैं वो अपने घरों को पेंट करती हैं, उनकी वॉल्स को, उनके फ्लोर्स को पेंट करती हैं बहुत नेचुरल कलर्स से। ठीक है, उसमें बर्ड्स बनाए जाते हैं, एनिमल्स की पेंटिंग्स होती हैं, फ्लावर्स की होती हैं, प्लांट्स की होती हैं। सो, इसी तरह से जो आर्ट है वो हमारे साथ एक शैडो की तरह, एक परछाई की तरह चलती आ रही है। ठीक है, so this is the concept of art. अब बात करते हैं characteristics of art की, आर्ट की क्या-क्या विशेषताएं हैं। Okay, first point is art have social value and cultural knowledge. जो आर्ट है उसकी सोशल वैल्यू है, कल्चरल नॉलेज है उसका। सो, हर कोई अपनी वैल्यूज़ को किसी दूसरे के सामने रखता है। जो पोइट है वो अपनी पोइम के माध्यम से रखता है क्योंकि वो भी एक कला है। जो पेंटर है वो अपनी पेंटिंग के माध्यम से रखता है। जो एक्टर है वो अपनी एक्टिंग के माध्यम से रखता है। जो आर्ट एक ऐसा वे है जिससे आर्टिस्ट अपनी वैल्यूज़ को, अपने एक्सप्रेशंस को किसी दूसरे के सामने व्यक्त कर पाता है। Next point is art is individual. Art जो है वो इंडिविजुअल है। जिस तरह से हर पर्सन की पर्सनैलिटी अलग-अलग होती है, हर किसी के अपने इंडिविजुअल थॉट्स होते हैं, चॉइसेस अलग-अलग होती हैं, उसी तरह से जो आर्ट है वो भी इंडिविजुअल है।
And through art every individual fulfil their objective of uniqueness. और जो आर्ट है वो हर किसी को यूनिक बनाती है, क्योंकि हर किसी की जो कला है वो अलग है। जो पेंटर है उसकी कला अलग है, जो पोइट है उसकी कला अलग है, ठीक है। सो आर्ट इंडिविजुअल है, हर किसी इंडिविजुअल की अपनी अपनी कला है। And every art makes the person as a different personality. Okay, now the third is art is recorded. जो आर्ट है वो रिकॉर्डेड है, एंशिएंट टाइम से ही जो आर्ट है उसको रिकॉर्ड किया गया है। हम देखते हैं जैसे हमारे जो टेम्पल्स हैं वो आर्ट का एक बहुत बड़ा सबूत है, क्योंकि आप देखते हो वहाँ पर एंशिएंट टाइम की मूर्तियाँ हैं। हमारे म्यूजियम्स में आर्ट को रिकॉर्ड करके रखा गया है बहुत पुराने समय से। सो जो आर्ट है वो रिकॉर्डेड है। Now next point is connecting by art. जो आर्ट है वो हार्ट की लैंग्वेज है। हम अपनी फीलिंग्स को जो हमारे शब्दों से बयान नहीं हो सकती हैं उनको हम कला के माध्यम से किसी दूसरे तक पहुंचा सकते हैं। सो जो आर्ट है वो कनेक्ट करती है लोगों को बिना बोले हुए भी। अब बात करेंगे scope of art की, ठीक है। स्कोप मीन्स एरिया। आर्ट का क्या-क्या एरिया है, आर्ट कहाँ कहाँ पर यूज होती है, ठीक है। सो यहाँ पर हमारे पास 6 स्कोप्स हैं जिनके बारे में आगे हम ब्रीफली डिस्कस करेंगे। So first one is fine art, then visual art, decorative art, performing art, applied art and last one is plastic art, ठीक है। तो एक एक करके हम इन सभी के बारे में डिस्कस करते हैं। First one is fine arts. Fine arts is the study of drawing, sculpting, painting, music, dance, architecture and theatre etcetera. जो फाइन आर्ट है वो एक स्टडी है, किसकी? ड्राइंग की। ड्राइंग करना सिखाया जाता है, स्कल्पटिंग की स्टडी है ये, पेंटिंग होती है वहाँ पर, म्यूजिक, डांस, इन सब की स्टडी होती है फाइन आर्ट्स। और ये एक अंडर ग्रेजुएट डिग्री कोर्स है, 3 साल का डिग्री कोर्स आप कर सकते हो जो फाइन आर्ट्स कॉलेजेस होते हैं वहाँ पर। And fine arts graduates can avail a career option in various fields such as art studios, advertising companies, product design, magazines, television, graphic arts, etc. ठीक है, so this is the first scope of art, that is fine arts. Next scope is applied arts. नाम से पता चल रहा है अप्लाइड मीन्स हम जहाँ पर अपनी आर्ट को अप्लाई कर सकें। अब पढ़ लेते हैं। The applied arts are all the arts that apply design and decoration to everyday and essentially practical objects in order to make them aesthetically pleasing. Examples of applied arts are industrial design, sculpture, architecture, crafts, interior design, fashion design, etc.
यानी कि जो अप्लाइड आर्ट है वो उस तरह की आर्ट है जहाँ पर डिज़ाइन को अप्लाई किया जाता है या फिर डेकोरेशन की जाती है। जो एवरीडे हमारे ऑब्जेक्ट्स होते हैं या फिर जो डेकोरेशन के ऑब्जेक्ट्स होते हैं उन पर हम आर्ट को अप्लाई करते हैं ताकि वो एस्थेटिकली प्लेजिंग दिखें, ठीक है। और इसके कुछ एग्जाम्पल्स भी हैं और सामने यहाँ पर मैंने आपके लिए एक पिक्चर भी पेस्ट की है, ये एक स्कल्पचर है। Now next one is visual arts. Visual art उस तरह की आर्ट होती है जिसको आप विजुअली देख सकते हो। The visual arts include mediums such as drawing, paintings, जैसे ये सामने एक पेंटिंग लगाई गई है, ये एक विजुअल आर्ट का एग्जाम्पल है। Sculpture, architecture, photography, film and print making. So this is a visual arts. Now next one is performing arts. Performing arts are arts architecture as music, dance and drama which are performed for an audience. जहाँ पर ऑडियंस के लिए आर्ट को परफॉर्म किया जाता है। जैसे ये एक पिक्चर है, एक डांस की पिक्चर है। So this is performing art. Next one is decorative arts. So decorative art जो है वो अप्लाइड आर्ट का ही एक पार्ट है and it includes basket weaving, ceramics, tapestry and others. जैसे ये सिरेमिक्स का एक एग्जाम्पल है आपके सामने, ठीक है। So this is decorative art. Now last one is plastic art. So जो प्लास्टिक आर्ट है वो एक शब्द से डिराइव हुआ है जो है प्लास्टिसाइज, विच मीन्स टू मोल्ड, कि हम मोल्ड कर पाएँ जो भी मटेरियल है उसको हम मोल्ड कर पाएँ in three dimension. And materials for use in the plastic arts include those that can be carved or shaped, such as stone, wood, concrete or metal. यानी कि ऐसे मटेरियल का यूज़ किया जाता है प्लास्टिक आर्ट में जिसको आप मोल्ड कर सको, उसकी शेप बना सको, ठीक है। जैसे स्टोन हो गया, वुड हो गया, कंक्रीट या फिर मेटल। फॉर एग्जाम्पल आपके सामने एक पिक्चर है जहाँ पर प्लास्टिक मटेरियल का यूज़ किया गया है किसी एक फ्लावर पॉट बनाने में, ठीक है। So this is plastic art. So guys that's all for now and thank you so much for watching. Video कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। कोई और भी टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए तो आप उसके लिए भी मुझे कमेंट कर सकते हो और अब वीडियोस आपके लिए रेगुलर आती रहेंगी। सो अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करके जाना, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके ही जाना। Bye bye, take care.